आज हम एक नए टॉपिक पर बात करने वाल है इसके बारे में आपको अच्छी जानकरी मिल सकती है चलिए फिर शुरुवत करते हैं आज के नए टॉपिक पर दोस्तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इंडियन रेल्वे में एलपी से एलपी तक यनकी असिस्टन लोको पाइलट से लोको पाइलट तक किस तरह का प्रोमोशन रहता है ये हम अभी इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तो हमारी इंडियन रेल्वे वर्ल में टॉप फाइव में आती है और बहुत जबरदस्त रेल्वे और क्रीव की मैनेजमेंट होती है दोस्तो इंडियन रेल्वे की वैकेंसी में डायरेक्ट एल्पी के पोस्ट के लिए रिक्रूट्मेंट नहीं की जाती बलकि असिस्टांट लोको पाइलट के पोस्ट पर पोस्टिंग किया जाता है और यही से एल्पी से एल्पी यानिकी असिस्टांट लोको पाइलट से में लोकोपाइलेट बनने की जर्णी स्टार्ट होती है इंडेन रेल्वे में एलपी का काम है कि ट्रेन चलाने में में लोकोपाइलेट को असिस्ट करना जैसे कि ट्रेन अपनी जर्णी स्टार्ट करने से पहले लोकोमोटिव के मेकेनिसम पार्ट को चिप करना और प्रेशर ब्रेट प्रेशर को चेक करना, सिगनल्स का एक्षेंज करना, आधी सारा काम असिस्टन्ट को पागेट को करना पड़ता है इंडियन रेलवे में आरनपी याने की रेलवे रेकृट्मेंट बोर द्वारा एलपी के पोस्ट का एक्जामिनेशन होता है और उस एक्जाम में और कुछ टेस्ट में कौलिफाई होने के बाद रेलवे के ट्रेनिंग होती है वो पूरी करने के बाद गोर्स ट्रेंप पर डिजिल और एलेक्टरिक लोकोमोटीव पर एलपी का आपोइंट किया जाता है और ये बेसिकली दो एर्स तक होती है और उसके बाद सिनियर असिस्टेंट लोकोपाइलट का पोस्ट मिलता है इस पोस्ट में एलपी पैसेंजर और मेल एक्सप्रेस ट्रेन में एक्सपिरियंस लोकोपाइलट के साथ काम करता है उसके बाद उसे लोको पाइलट का पोस्ट मिलता है बट ओनली शंटिंग करने के लिए शंटिंग याने कि किसी मेजर स्टेशन पर जहां बहुत ट्रेन का ओरजिन और डेस्टिनेशन स्टेशन होता है जैसे कि मुंबे का ट्रेक्टर रिमिनस, CST, हजरत निजामुदिन, त्रेवे द्रम जैसी बड़िव स्टेशन पर शंटिंग का काम होता है शंटिंग का काम यही होता है कि जब किसी ट्रेन डेस्टिनेशन स्टेशन पर आती है तब उस ट्रेन का जो इलपी लाते है उस इलपी से उस ट्रेन का चार्ज लेकर उस ट्रेन को 15 किमी पर हावर्स स्पीड में फ्लैटफरम से याड तक या फिर किसी एमटी ट्रेक पर लेकर जाते है और इसी तरह से ट्रेन को यार्ड से पीएब तक लाया जाता है और उस ट्रेन का हैंड वर उस ट्रेन के मेन इलपी को किया जाता है शंटिंग में लाइट लोकोमोट्यू को भी यार्ड से प्लैटफरम या फिर प्लैटफरम से मेन लाइन तक चलाया जाता है Experience gaining होने के बाद Shunting Locopilot को Goods Train का Locopilot का Promotion मिलता है Goods Train चलाने का Experience grow होने के बाद Passenger, Mail Express और Super Fast Train जैसे कि राच्थानी दुरोंतो ट्रेंट पे As a Locopilot की Posting होती है दोस्तो इसी तरह से इंडियन रिल्वे में Assistant Locopilot से Main Locopilot का सफ़र रहता है अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेर किजी और चैनल को सबस्क्राइब करे धन्यवाद